प्रिय भक्तों, जय श्री राम। आज हम गीता प्रेस गोरखपुर कल्याण से प्रकाशित दैवी संपदा अंक से आपको कुछ सुनाने जा रहे हैं। आप ध्यान से सुनिए तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और हमको मानसिक शांति प्राप्त होगी। आज इसका शीर्षक है जो प्रसन्न मुद्रा से लाभ और उदासी से हानि। जैसा कि हमारे जीवन में सकारात्मक सोच का और नकारात्मक सोच का बहुत ही प्रभाव पड़ता है। वह व्यक्ति जो सदा प्रसन्न रहता है और बड़ी सी बड़ी विपत्ति आ जाने पर भी जिसकी मुखमंडल पर बराबर प्रसन्नता रहती है, वो कभी भी कैसे भी वातावरण में दुखी अथवा निराश नहीं होता है। वे अपनी इस आनंदमय प्रकृति से केवल खुद को ही लाभ नहीं पहुंचाता है, बल्कि उन व्यक्तियों को भी प्रेरणा देता है जो अपना धैर्य खो चुके होते हैं। कहने का मतलब जो बहुत निराश हो जाते हैं तो हम लोग उनको मानसिक रूप से सपोर्ट करते हैं, सहायता करते हैं, तो उनकी आशा निराशा में बदल चुकी होती है। और जो अपने को बेसहारा समझने लगते हैं, ऐसे व्यक्ति के चेहरे पर सदैव मुस्कान बनी रहती है। चाहे उसके जीवन का हर पासा पलट जाए, चाहे हर बात उसके प्रतिकूल होने लगे, ऐसा व्यक्ति असाधारण होता। उसका निर्माण जड़ प्रकृति पर विजय पाने के लिए होता है। अंग्रेजी के सुप्रसिद्ध विचारक श्री कार्लाइल का कथन है कि कुछ व्यक्ति कंगाल होने के काबिल होते हैं। ऐसे व्यक्ति एक प्रकार का मानसिक विष फैलाते हुए प्रतीत होते हैं। कहने का मतलब उनके जो व्यक्ति नेगेटिव नकारात्मक सोच होते हैं वो तो खुद भी दुखी रहते हैं और जो उनके साथ में बैठते हैं उनके उनके लिए भी अपने यही विचार भेजते हैं। इस प्रकार वे अपनी उदासी का अंधकार प्रत्येक व्यक्ति के मन पर डालते हैं। उनका विश्वास होता है कि आनंद नाम की वस्तु इस संसार में कोई नहीं है, परंतु वास्तव में ये खाम ख्याली है। कोई भी मनुष्य इस दुनिया में दुखी अथवा दरिद्र होने के लिए नहीं आया है। ना तो किसी व्यक्ति का जन्म उदासी फैलाने अथवा दुखी होने के लिए या आनंद नष्ट करने के लिए हुआ है। परमात्मा की इच्छा ये है कि उसके सब पुत्र प्रसन्न रहे, सब लोग आनंद के वातावरण में पले बढ़े। अब आप सोचिए और बताइए कि इस बात का क्या अधिकार है कि आपके चेहरे पर उदासीनता बिखरे, मानसिक विष फैलाते हुए भय, शंका और निराशा के कीटाणु प्रसारित करते रहें। सच तो यह है कि जिस तरह आपको किसी को चोट पहुंचाने का अधिकार नहीं है, उसी तरह आपको ये भी अधिकार नहीं है कि आप किसी भी प्रकार से दूसरों के सुखों पर पानी फेर दें। अथवा कहने का मतलब है कि अगर आप किसी को सुखी नहीं कर सकते तो आप किसी सामने वाले को, अपने मित्रों को, साथियों को दुखी मत करिए। आप किसी भी व्यक्ति के जीवन पर सकारात्मक सोच और नकारात्मक सोच का बहुत असर पड़ता है। कहने का मतलब मन के हारे हारे, मन के जीते जीत, अपने मन को सबल बनाइए और सबको सुखी करिए। ऐसा इस klyan में प्रकाशित है। कृपया हमारे ये वीडियो ज़रूर देखें और सबको भेजें ताकि सभी लोग सुखी हों। जय श्री राम।